नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel GK help with JRB पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे राजस्थान का राज्य पशु। राजस्थान का राज्य पशु चिंकारा भी है और राजस्थान का राज्य पशु ऊँट भी है। डिफरेंस क्या है दोस्तों, ये देखिए। चिंकारा वन्य जीव श्रेणी के अंतर्गत राजस्थान का राज्य पशु है और ऊँट है वो है पशुधन श्रेणी के अंतर्गत। तो अगर एग्जामिनर क्वेश्चन पूछेगा तो कि राजस्थान का राज्य पशु है तो इसका उत्तर होगा चिंकारा। ऑप्शन में ऊँट साथ में नहीं होगा। अगर होगा तो दोस्तों क्वेश्चन ऐसे आएगा कि राजस्थान का राज्य पालतू पशु है तो इसका उत्तर होगा ऊँट। तो ये आपको ध्यान रखना है। तो अब हम बात करते हैं दोस्तों राज्य पशु चिंकारा, जो कि वन्य जीव श्रेणी के अंतर्गत आता है। दोस्तों वीडियो को लाइक और कमेंट जरूर करना, साथ ही दोस्तों अपने मित्रों के साथ वीडियो को शेयर करना, क्योंकि एग्जाम की दृष्टि से इससे रिलेटिव इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। तो आज सभी जो भी राज्य पशु से रिलेटिव फैक्ट है इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो बात करते हैं राज्य पशु चिंकारा से रिलेटिव फैक्ट के बारे में। तो चिंकारे को राज्य पशु का दर्जा कब दिया गया? तो 22 मई 1981। तो अगर ये क्वेश्चन पूछा जाए कि राज्य पशु चिंकारा को राज्य पशु का दर्जा कब दिया गया, तो 22 मई 1981 में। और इसका वैज्ञानिक नाम क्या है? गजेला गजेला। वैज्ञानिक नाम है गजेला गजेला। इसका उपनाम है छोटा हिरन। यह भी ध्यान रखना क्योंकि हिरन के मुकाबले में इसका जो आकार या कद छोटा होता है, इसलिए इसे छोटा हिरन भी कहते हैं। चिंकारों के लिए नाहरगढ़ अभयारण्य जयपुर का प्रसिद्ध है। कौन सा अभयारण्य? नाहरगढ़ अभयारण्य। जैसे काले हिरनों के लिए ताल छप्पर अभयारण्य चूरू का फेमस है, उसी तरह चिंकारों के लिए नाहरगढ़ अभयारण्य जयपुर का फेमस है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और राज्य में सर्वाधिक चिंकारे जोधपुर जिले में पाए जाते हैं। अगर क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि किस जिले में सर्वाधिक चिंकारे पाए जाते हैं, तो इसका उत्तर होगा जोधपुर जिले में। और चिंकारा श्री गंगानगर जिले का शुभंकर भी है। शुभंकर जैसे दोस्तों भीलवाड़ा का मोर है, सवाई माधोपुर का बाघ है, उसी तरह श्री गंगानगर जिले का शुभंकर क्या है? चिंकारा। तो आपको ऐसा क्वेश्चन भी मिल सकता है कि श्री गंगानगर जिले का शुभंकर क्या है, तो राज्य पशु चिंकारा। तो ये इतने फैक्ट थे राज्य पशु से रिलेटिव। एग्जाम्स में यहीं से ही क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, तो आपको ये सभी याद रखने। अब बात करते हैं राज्य पशु ऊँट। पशुधन श्रेणी के अंतर्गत दोस्तों ऊँट को राज्य पशु का दर्जा 19 सितंबर 2014 में दिया गया। दोस्तों जो 2007 और 2012 के मध्य ऊँटों की जनसंख्या में गिरावट आई लगभग 22 परसेंट।
यानी इन पाँच सालों में भी 22 परसेंट ऊँटों की संख्या में गिरावट आई। इसी को देखते हुए राज्य सरकार ने 19 सितंबर 2014 में ऊँट को राज्य पालतू पशु घोषित कर दिया। तो अब जो भी फैक्ट हम देख लेते हैं, ऊँट वध रोक अधिनियम दिसंबर 2014 में ये अधिनियम पारित किया गया, ऊँट वध रोक अधिनियम। ऊँट का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो कैमेलस डोमेडेरियस। ये भी आपको याद रखना है कि राज्य पशु ऊँट का वैज्ञानिक नाम क्या है? कैमेलस डोमेडेरियस। ऊँट को स्थानीय भाषा में रेगिस्तान का जहाज भी कहते हैं, मरुस्थल का जहाज, एक ही बात होगी, तो ये भी ध्यान रखना है। ऊँटों की संख्या की दृष्टि से राजस्थान का भारत में एकाधिकार है। दोस्तों राजस्थान में भारत के 70 परसेंट ऊँट है पाए जाते हैं, तो राजस्थान का भारत में एकाधिकार है ऊँटों की संख्या की दृष्टि से। राज्य में सर्वाधिक ऊँटों वाला जिला, राजस्थान के जो 33 जिले हैं उनमें सर्वाधिक ऊँट किस जिले में पाए जाते हैं? तो दोस्तों याद रखना आपको जैसलमेर में, क्योंकि रेगिस्तान का जहाज है और सर्वाधिक रेगिस्तानी या मरुस्थलीय इलाका वो कहाँ किस जिले में है? जैसलमेर में। तो सर्वाधिक ऊँट जैसलमेर जिले में पाए जाते हैं। और राज्य में सबसे कम ऊँटों वाला जिला प्रतापगढ़, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। जो राजस्थान का तैंतीसवां जिला 26 जनवरी 2008 को गठित किया गया, इस जिले में सबसे कम ऊँट है पाए जाते हैं। अब बात करते हैं ऊँट अनुसंधान केंद्र, यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया है, इंपॉर्टेंट है दोस्तों। ऊँट अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? जोहड़बीड़। जोहड़बीड़ बीकानेर जिले में ऊँट अनुसंधान केंद्र है स्थित है। और ऊँटनी के दूध के लिए एक डेयरी भी बनाई गई है, Camel मिल्क डेयरी। तो, तो दोस्तों ये कहाँ पर है? बीकानेर जिले में। Camel मिल्क डेयरी बीकानेर में है। ऊँटनी के दूध में कैल्शियम मुक्त अवस्था में पाया जाता है, इसलिए इसके दूध का दही नहीं जमता। तो ऊँटनी के दूध का दही नहीं जमता क्योंकि कैल्शियम है इसमें मुक्त अवस्था में पाया जाता है। ऊँटनी का दूध मधुमेह की रामबाण औषधि के साथ साथ यकृत व प्लीहा रोग में भी उपयोगी है। दोस्तों मधुमेह यानी डायबिटीज और शुगर के रोगी होते हैं, उनके लिए ऊँटनी का दूध है रामबाण औषधि है, तो आपको ये भी ध्यान रखना है। इसीलिए और Camel मिल्क डेयरी बीकानेर में बनाई गई है। और नाचना, नाचना जैसलमेर में स्थान है और यहाँ का जो ऊँट है वो सुंदरता की दृष्टि से प्रसिद्ध है। और इसी नाचना जो नस्ल है ऊँट की, इसका इस्तेमाल बीएसएफ के जवान करते हैं। इसके बाद बात करते हैं गोमट। गोमट जो नस्ल है ऊँट की वो फलोदी जोधपुर में पाई जाती है और यहाँ का ऊँट है सवारी की दृष्टि से प्रसिद्ध है। सवारी की दृष्टि से कौन सा ऊँट फेमस है तो इसका उत्तर होगा गोमट। ये भी आपको ध्यान रखना है।
और बीकानेरी नस्ल ऊँट बोझा ढोने की दृष्टि से प्रसिद्ध है। बीकानेरी नस्ल का ऊँट है वो बोझा ढोने की दृष्टि से प्रसिद्ध है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। बीकानेरी ऊँट सबसे भारी नस्ल का ऊँट है और राजस्थान में 50% जो भी ऊँट है वो बीकानेरी नस्ल के है। हमारे यहाँ जो भी ऊँट है दिखाई हमको देखने को मिलते हैं वो है बीकानेरी नस्ल के। तो ज़्यादातर संख्या वो किस नस्ल के ऊँटों की है? बीकानेरी नस्ल के ऊँटों की। ऊँटों के देवता के रूप में पाबूजी को पूजा जाता है। ऊँटों के देवता के रूप में किसको पूजा जाता है? पाबूजी को, क्योंकि मारवाड़ या राजस्थान में ऊँट लाने का श्रेय किसको जाता है? पाबूजी को जाता है। ऊँटों के बीमार होने पर रात्रिकाल में पाबूजी का की फड़ का वाचन किया जाता है। तो किस लोक देवता की फड़ का वाचन किया जाता है? पाबूजी की फड़ का। ऊँटों के गले का आभूषण गोरबंद कहलाता है। तो दोस्तों बहुत बार एग्जाम्स में क्वेश्चन मिलता है कि गोरबंद क्या है, तो ऊँटों के गले का आभूषण, ये एग्जाम्स में बहुत बार क्वेश्चन आपको दिखाई दिया होगा, तो आपको याद रखना है गोरबंद ऊँटों के गले का आभूषण है। अब हम बात करते हैं रोग। ऊँटों में पाए जाने वाले प्रमुख रोग है सरा रोग, तीव्रसा रोग। अब दोस्तों सरा रोग नियंत्रण के लिए जो भी योजना बनाई गई, ऊँटों में सरा रोग नियंत्रण योजना। प्रदेश में ऊँटों की संख्या में गिरावट का मुख्य कारण सरा रोग है, जिसके नियंत्रण के लिए 2010-11 में यह योजना प्रारंभ की गई थी। रायका या रेबारी ऊँटों का पालन पोषण करने वाली जाति है। दोस्तों ऊँटों का पालन पोषण करने वाली जाति का नाम क्या है? रायका या रेबारी है। दोस्तों विश्व में अगर ऊँट पालक जाति है तो याद रखना बद्दू। अगर क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि विश्व में ऊँट पालक जाति कौन सी है तो बद्दू, ये अरब मरुस्थल में पाई जाती है। लेकिन राजस्थान में बात करें तो रायका या रेबारी ऊँटों का पालन पोषण करने वाली जाति है, तो आपको ये ध्यान रखना है। यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा गया है। ऊँटों की चमड़ी पर की जाने वाली कला उस्ता कला, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। उस्ता कला, ऊँटों की चमड़ी पर की जाने वाली कला उस्ता कला कहलाती है। और उस्ता कला मूलतः लाहौर की है। कहाँ की है? लाहौर की। और राजस्थान में इसे कौन लेकर आया? तो राजस्थान में इसे लेकर आए थे बीकानेर के महाराजा अनूप सिंह को राजस्थान में लाने का श्रेय जाता है। अनूप सिंह का काल उस्ता कला का स्वर्ण काल कहलाता है। अगर क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि उस्ता कला का स्वर्ण काल किस का काल कहलाता है तो आपको याद रखना है अनूप सिंह का काल उस्ता कला का स्वर्ण काल कहलाता है। दोस्तों उस्ता कला के कलाकार होते हैं उन्हें उस्ताद कहते हैं, उस्ताद, ये भी ध्यान रखना है। उस्ता कला का प्रसिद्ध कलाकार इसामुद्दीन उस्ता को माना जाता है। किसको माना जाता है? इसामुद्दीन उस्ता को माना जाता है। ये बीकानेर के निवासी है, वर्तमान में इनकी मृत्यु हो चुकी है।
महाराजा गंगा सिंह ने चीन में ऊँटों की एक सेना भेजी, जिसे गंगा रिसाला के नाम से जाना जाता है। अगर क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि महाराजा गंगा सिंह ने चीन में ऊँटों की एक सेना भेजी थी जिसका क्या नाम था, तो गंगा रिसाला, ये भी आपको याद रखना है। फिर पानी को ठंडा रखने के लिए, पानी को ठंडा रखने के लिए ऊँटों की खाल से बने बर्तन को कॉफी कहते हैं। कॉपी क्या कहते हैं? कॉपी। ऊँटों की खाल से बने बर्तन को कॉपी कहते हैं। सर्दी से बचने के लिए ऊँटों के बालों से बने वस्त्र को बाकला के नाम से जाना जाता है। वनरक्षक एग्जाम्स में ऐसे क्वेश्चन पूछे गए थे दोस्तों, वनरक्षक और जेल प्रहरी एग्जाम्स में। तो आपको याद रखना है कि ऊँटों के बालों से जो वस्त्र बनाए जाते हैं सर्दी से बचने के लिए, उन्हें कहते हैं बाकला। तो ये भी आपको याद रखना है। ऊँट की नाक में पहनाई जाने वाली लकड़ी की कील, लकड़ी की कील उसे कहते हैं गिरबान। दोस्तों ऊँट के नाक में जो लकड़ी की कील पहनाई जाती है उसे गिरबान कहते हैं। ऊँट के बच्चों के लिए टोडी या टोडिया शब्द का प्रयोग किया जाता है। टोडी या टोडिया शब्द ऊँट के बच्चों के लिए प्रयोग किया जाता है। ऊँट पालक बीमा योजना, ऊँट पालक बीमा योजना, यह योजना ऊँट या वह ऊँट पालकों के लिए वर्ष 2008-9 में कब प्रारंभ की गई थी? ऊँट पालक बीमा योजना 2008-9 में। भारतीय जीवन बीमा निगम, भारतीय जीवन बीमा निगम तथा जनरल इंश्योरेंस कंपनी के सहयोग से लागू की गई है। ऊँट पालक बीमा योजना है वो भारतीय जीवन बीमा निगम तथा जनरल इंश्योरेंस कंपनी के सहयोग से लागू की गई है। अब बात करते हैं ऊँट का पहनावा। दोस्तों काठी होती है वो पीठ पर पहनी जाती है। गोरबंद गर्दन का आभूषण है। मोरखा मुख पर, परचनी ये परचनी है दोस्तों, परचनी पूंछ पर, मेलखुरी ये गद्दी होती है। ओके, अब ऊँटों की प्रमुख नस्लें, बीकानेरी जिस स्थान विशेष का नाम है वहीं पर ये अधिकतर पाई जाती है। बीकानेरी बीकानेर में ही पाई जाएगी। जैसलमेरी जैसलमेर में, मारवाड़ी ये जो मारवाड़ इलाका है यहाँ पर पाई जाती है। अलवरी अलवर में, गोमट, गोमट जो सवारी के लिए फेमस है ये कहाँ पर है? फलोदी जोधपुर, ये आपको याद रखना, फलोदी जोधपुर में गोमट नस्ल के ऊँट पाए जाते हैं। सिंधी, कच्छी, केसपाल, गुर्रा। तो दोस्तों ये सभी नस्लें ऊँटों की प्रमुख नस्लें हैं। इनमें प्रमुख नस्लें तो यही है, बीकानेरी है, जैसलमेरी, मारवाड़ी और गोमट, ये तीन चार नस्लें। और नाचना का ऊँट अपनी सुंदरता के लिए फेमस है। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिएगा और अपने मित्रों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।